हेलो फ्रेंड्स, Somya's Kitchen में आपका स्वागत है। आज बना रहे हैं।
बहुत ही टेस्टी नमकीन। तो इसके लिए मैंने जो बची हुई दाल होती है वो ली है। मैंने रात को दाल बनाई थी तो एक कटोरी दाल बच गई, मतलब पूरा एक कप दाल है, उबली हुई दाल, एकदम गाढ़ी दाल है। इसको पीस लेंगे मिक्सी के जार में डाल करके। इसमें काफ़ी सारे मसाले वगैरह सभी चीज़ें होती हैं। आप देख सकते हैं एकदम महीन पीस लिया है। अब इस दाल को एक परात में कर लेंगे। परात में करने के बाद नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार, काली मिर्च डालेंगे टेस्ट के अनुसार, थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे करीब हाफ टी स्पून, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे क्योंकि दाल के हिसाब से पड़ा हुआ है। चिली फ्लेक्स डालेंगे टेस्ट के अनुसार। मैंने वन टीस्पून के करीब चिली फ्लेक्स डाला है। टू टेबल स्पून के करीब ऑयल डाला है क्योंकि थोड़ा बहुत घी दाल में भी होता है। अब मैंने एक कप मैदा ली है और एक कप गेहूँ का आटा लिया है। आप चाहे तो दोनों कप मैदा ले सकते हैं, दोनों कप गेहूँ का आटा ले सकते हैं। अब आटे को अच्छी तरीके से दाल में मिक्स करेंगे और मीडियम सॉफ्ट आटे को गूंथना है, ना ही एकदम कड़क गूंथना है और ना ही एकदम सॉफ्ट गूंथना है। पूड़ी के जैसा आटा होता है ना, वैसा आटा गूंथना है। और जितना अगर ज़रूरत होगी तो पानी डालेंगे, अगर ज़रूरत होगी तो आटा डालेंगे। तो मैंने बिल्कुल भी एक चम्मच भी पानी नहीं मिलाया है। और ये देख सकते हैं इस तरीके से पूरे आटे को मार लिया। मैंने बिल्कुल भी ना ही पानी मिलाया है ना ही आटा मिलाया। और इस तरीके से थोड़ा सा कड़क सा आटा मल करके तैयार हो गया है। अब हल्का सा ऑयल लगा करके पूरे में मल देंगे फिर से। अब इसको ढक करके रखेंगे गीले कपड़े से, हल्का सा जो निचोड़ करके कपड़ा होता है ना उससे ढक करके रखेंगे, जिससे कि आटा सूखे ना। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा कड़क नहीं, जैसे पूड़ियों का आटा होता है ना बिल्कुल वैसा ही माड़ा है मैंने। करीब पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढक करके रखेंगे जिससे कि आटा वगैरह मैदा वगैरह फूल जाए। अभी कटोरी में घी लेंगे फोर टी स्पून और इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर डाला है फोर टू फाइव टी स्पून। अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। इस तरीके से गाढ़ा सा मिक्सचर चाहिए घी का। आप चाहें तो ऑयल भी यूज कर सकते हैं, मैंने घी डाला है। ये देखिए इतना थिक होना चाहिए। अब अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद आटे को रखे हुए करीब आधा घंटा हो गया है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा मल लेंगे इस तरीके से जिससे कि सभी चीज़ें अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएँगी। अब इसकी एक बराबर की लोई तोड़ लेंगे। तो मैं पाँच या छः थोड़ी बड़े साइज़ की लोई तोड़ रही हूँ, जैसे पराठे की लोई होती है ना उससे थोड़ी बड़ी साइज़ की, मतलब डबल साइज़ की लोई तोड़ी है। आप देख सकते हैं छह लोई बनी है, काफ़ी सारी निमकी बन करके तैयार हो जाती है। और ये देखिए ढक देंगे जिससे कि लोइयाँ सूखे ना। एक लोई को लेंगे, बेल लेंगे। अगर बेलने में दिक्कत हो तो आप थोड़ा सा सूखा आटा या सूखी मैदा डाल सकते हैं। अभी मैंने मैदा नहीं डाली है, जब लगेगा चिपकेगी तब मैं मैदा को डाल लूँगी। ये देखिए लग रहा है कि हल्की सी चिपक रही है चकले पर, तो मैंने थोड़ी सी मैदा को इस तरीके से बुरक लिया है। अब बिल्कुल पतला बेलना है, जैसे पराठे को बेलते हैं ना उससे भी पतला बेलना है, एकदम जितना पतला हो सके उतना पतला बेलने के बाद जो घी और मैदा का मिक्सचर बनाया था कॉर्नफ्लोर का, उसको मिक्स कर देंगे। आप कॉर्नफ्लोर की जगह मैदा भी डाल सकते हैं इस मिक्सचर में। अब इस तरीके से बिल्कुल पतली सी लेयर लगा देंगे, इसके ऊपर हल्की सी मैदा को बुरक देंगे, छिड़क देंगे मतलब, और इस तरीके से टैप कर देंगे। अब इसको फोल्ड करेंगे। ये देख सकते हैं आप, इस तरीके से फोल्ड करना है आपको भी।
और बहुत ही टेस्टी निमकी बन करके मतलब नमकीन बन करके तैयार होती है, मठरी बन करके तैयार होती है। अभी दूसरी साइड भी इस तरीके से थोड़ा सा घी लगा देंगे और बिल्कुल पतली लेयर लगानी है, ऐसा नहीं कि बहुत सारी मतलब मोटी सी लेयर लगा दें, बिल्कुल पतली लेयर लगाने के बाद थोड़ी सी मैदा को बुरक देंगे। अब साइड वाली परत है उसको रखेंगे इस तरीके से, एक लिफाफा सा बना देंगे, आप देख सकते हैं हल्का सा टैप करके दबा देंगे, मतलब अच्छे से चिपक जाना चाहिए। अब इसको थोड़ी सी मैदा की सहायता से फिर से बेलेंगे और बिल्कुल पतला ही बेलेंगे, जैसे पहले बेला था ना, बिल्कुल वैसा ही पतला बेलना है एकदम। ये देख सकते हैं मैंने बिल्कुल पतला बेल लिया है। अब इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे, आप देख सकते हैं। तो पहले पूरे में मैंने घी वाला मिक्सचर लगा दिया है। इस घी को मिक्सचर को लगाने से क्या है ना, परत बहुत अच्छी तरीके से खुलती है। इस तरीके से आप समोसे भी बना सकते हैं, कचौड़ियाँ भी बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी परत बन करके तैयार होती है इस तरीके से जब हम फोल्ड करते हैं। तो ये देखिए दोनों तरफ से इस तरीके से फोल्ड कर दिया है। अब घी के मिक्सचर को लगाना है, तो घी के मिक्सचर को इस तरीके से लगाएंगे, जो साइड है दोनों तरफ की साइड में बिल्कुल भी घी का मिक्सचर नहीं लगाएंगे, थोड़ी सी जगह दोनों साइड से छोड़ देंगे और बीच बीच में घी वाला मिक्सचर लगाएंगे। वहीं पर मैदा को स्प्रिंकल करेंगे, साइड से बिल्कुल भी नहीं करेंगे। अगर साइड से करेंगे ना, जो आटा है वो चिपकेगा नहीं और जो फोल्ड बनेंगे ना, जितने भी फोल्ड हैं वो सारे खुल जाएंगे। तो सेम तरीके से इस तरीके से दबा करके पहले जो आटे को है वो एकदम लॉक कर देंगे, जिससे कि फोल्ड खुले ना सिकते समय। अब बिल्कुल हल्के हाथ से इस तरीके से बेलेंगे, पहले हल्के हाथ से बेलेंगे, फिर इसको भी एकदम पतला ही बेलना है, लंबा लंबा इस तरीके से, जिससे कि हम पीसेस काट सकें इसके। ये देख सकते हैं मैंने पूरा बेल लिया है, बिल्कुल पतला बेला है और जितना पतला हो सके उतना बेल लेंगे। जितनी पतली आप लेयर रखेंगे उतनी ही परत आपकी अच्छी बनेगी। ज़्यादा मोटी परत रखेंगे तो सिकने में दिक्कत होगी। देख सकते हैं बिल्कुल पतली परत रखी है, जैसे पराठा होता है ना उतनी ही मोटी परत है। और ये देखिए इस तरीके से पीसेस को कट कर लेंगे और सभी पीस इसी तरीके से कट कर लेंगे। मैंने ऑयल को गर्म करने के लिए रख दिया है, तो मीडियम टू स्लो फ्लेम पर हमें इन्हें तलना है। बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पर नहीं तलेंगे क्योंकि ऊपर से तो सिक जाएंगे, अंदर से अच्छी तरीके से कुरकुरी नहीं हो पाएंगी। तो मैंने सभी निमकी की पीसों को काट लिया, मतलब मठरी को काट लिया है। अब देख सकते हैं अब इनको कढ़ाई में डालेंगे और सेम तरीके से जब तक ऑयल गर्म हो रहा है मैं दूसरी पीस भी बेल लेती हूँ जितना बेल पाएगा। चकले पर थोड़ा सा मैदा को स्प्रिंकल किया है, ऑयल गर्म हो गया है। आप देख सकते हैं हल्के से बबल्स आने स्टार्ट होंगे, यानी कि ऑयल गर्म हो गया है। मैंने स्लो हीट की हुई है, बिल्कुल भी फुल फ्लेम पे नहीं सेकना है इसको। मीडियम टू स्लो फ्लेम पर निमकी को यानी कि मठरी को सेकना है और ये परत अपने आप ही खुल जाएंगी। एक से डेढ़ मिनट तक आप इसी तरीके से मठरी को पड़ा रहने देंगे कढ़ाई में। जब ये हल्की सी सिक जाएंगी तो देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से सारी परत खुल करके तैयार हो गई है और हल्की सी सिक जाएगी। अगर एकदम तुरंत की तुरंत पलटेंगे ना तो बहुत सॉफ्ट होती है, तो टूटने का डर रहता है मठरियों का।
तो जब हल्की सी सिक जाए एक से दो मिनट के बाद तब मठरियों को पलटेंगे इस तरीके से। ये देख सकते हैं कितनी अच्छी परत खुल करके तैयार हुई है। और जो जैसे फोल्ड होता है ना, मतलब अच्छी तरीके से शेप आई हुई है, फोल्ड खुला नहीं है बिल्कुल भी साइड से। ये देख सकते हैं उलट पुलट करके एकदम गुलाबी होने तक, क्रिस्पी होने तक सभी मठरी को तल लेंगे। और ये देख सकते हैं बिल्कुल बची हुई दाल से कितनी अच्छी नमकीन बन करके तैयार हो जाती है। और फटाफट इसको सर्व भी कर सकते हैं, उसको रख करके आठ से दस दिन पंद्रह दिन खा भी सकते हैं। बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है और ख़राब नहीं होती है बिल्कुल भी मठरी। ये देख सकते हैं जब तक मैंने दूसरी मठरी भी बना करके तैयार कर ली है, जब तक ये सिक रही थी तो ये देख सकते हैं उतनी ही पतली रखी है और ये मठरी भी सिक करके तैयार हो गई। एक एक परत देख सकते हैं आप बिल्कुल खुल करके बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी थी, बहुत ही क्रिस्पी बनी है मठरी। आप एक बार ज़रूर बना करके देखें, क्योंकि दाल के पराठे और दाल की बहुत सारी चीज़ें हम पहले भी बनाते हैं, लेकिन इस तरीके से मठरी पहली बार बना रहे हैं तो ये बहुत ही टेस्टी बनी थी। इसी तरीके से सभी मठरी को सेक लेंगे। आप देख सकते हैं अपने आप ही जो मठरी है वो खुलती जाती है, उनकी परत सारी खुलती जाती है और बहुत ही टेस्टी मठरी बन करके तैयार हुई है। आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं कमेंट करें, आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहता है। और आप कहाँ कहाँ से मेरी वीडियो को देख रहे हैं कमेंट ज़रूर करें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें वीडियो को अपनी फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में। Stay happy and keep cooking. Thank you. और ऐसी नई रेसिपी देखने के लिए देखते रहिए Somya's Kitchen. बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।